देखिए करोना से लड़ने के दो तरीके हैं एक लॉकड़ॉन लगाना पर दूसरा करोना के नियमों की सक्ति से पालना करोना है हमने पहले दिन से कहा है कि हम लोगड़ॉन नहीं लगाएंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि जिन्दगी चलती भी रहे और जिन्दगी बची भी रहे समय समय पर हमने अदेश जारी किये हैं नाइट कर्फ्यू लगाया है धरातरी दस से पांच वज़े तक उसकी सक्ती से पालना करवा रहे हैं हमें भेड के एकत्रित होने पर भी सीमा तै कि है कि इंडोर दो सो लोग इंडोर पचास लोग और आउट दो सो लोगों की हमने सीमा तै कि है मैंने होम डिपार्टमेंट को लोकल बोडी डिपार्टमेंट को उंडेस्ट्री डिपार्टमेंट को कहा है कि वो मास्क डालने के और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की अपने-पने कारेक्षेतर में सक्ती से पालना करवा है अब क्योंकि और बढ़ता जा रहा है तो नियम और सकत किये जा रहे हैं और बढ़ेगा तो और सकत करे जाएंगे अब हमने सभी दुकानों को शाम छे बज़े से कल से बंद रखने का निरना लिया है और सभी जो गैर जरूरी एकत्रिक करण है कही पर लोग इकठा होते हैं कोई सेलिब्रेट करते हैं उसके उपर हमने प्रतिबंद लगाया है और अगर लोगों ने अपना कोई फंक्शन करना है कोई कारकरम करना है और प्रस्क्राइब्ड लिमिट के अंदर जो पचास इंडोर का है दोसो आउट्डोर का है उसके लिए भी अपने कंसर्ण SDM से इजाज़त लेकर ही कर सकते हैं सबी दुकाने सबी दुकाने सबी दुकाने बंद रहें देखिये हमारे प्रदेश में जितने करोना के केसिज है उन में से आदे से ज्यादा तीन जिलो के हैं एक गुलगाओं के हैं एक फृरिदाबाद के हैं एक सोनीपत के हैं और बहुत बड़ी समभावना है क्योंकि दिल्ली में काभी सिति खराब बताई जा रही है दिल्ली के लोग आ रहे हूं लेकिन आगे तो आगे हम उनका इलाज करेंगे लोग तो हमारे देश के हैं हम उनका इलाज कर रहे हैं वहाँ पर अतरिक्त अरेंजमेंट कर रहे हैं वहाँ पर गुलगाओं में हमने अत्रिक आठ सो बेट का हस्टाल बनाने का निरना किया है उसके लिए हमारे अधिकारी लगे हुए है तो जो भी अवश्यक्ते हैं वो हम सब पूरी कर रहे हैं हमारे पास सफशे नंबरों बेट्स हैं हमारे पास आइसी यू है हमारे पास ऑक्सिजन की भी कमी नहीं है हम हमारे पास रेमडी सीवर की भी कमी नहीं है सब प्रकार की जो करोना से निबटने के लिए अवश्यक्ते हैं उसका सब का हमने समय रहते हैं इंतजाम कर लिया हुआ है दिल्ली के मुख्या मंतरी को इस परकार की अफवाई नहीं फेलानी चाहिए इस से लोगों में ब्रहंती फेलती है बह फेलता है डर फेलता है हम किसी की भी अक्सिजन नहीं लोकरे हैं कल रात केंद्रिया सरकार ने जो ऑक्सिजन की री एलोकेशन की है सारे प्रांतों को उसमें हमारे हिस्से 162 मीटरी टन आया है और हमारा जो पानी बत का प्लांट है उसमें से 140 मीटरी टन दिल्ली को देने के लिए का है 80 meter ton उसमें से हर्याना को मिलेगा बाकी oxygen हमें दूसरे प्रांटर से मिलेगी 50 meter ton हमको पंजाब को देना है तो हमने रोस्टर बना दिया कि पहले दो ट्रक दिल्ली के भरो फिर एक हर्याना का भरो और फिर 3-4 के बाद पंजाब का भरो हम एक लिटर oxygen भी किसी की रोकना नहीं चाहते हैं और oxygen तो क्या अगर और भी कोई चीज हमारे पास surplus होगी किसी प्रदेश को जुरूत होगी हम देखे क्योंकि ये राष्ट्रिया अपता है ये सब मिल जूल कर ही लड़ सकते हैं इस प्रकार के दोशे रोपन करके बैठके कोई अपनी जुम्हेवारी से बच नहीं सकते हैं आज भी हरे लग oxygen का का भूए नहीं नहीं हमारे oxygen पूरी मिल रही है मैंने अधिकारी लगा दिये सब जगा पर हर प्लांट पर अधिकारी लगा दिये जो पूरा नेंतरन कर रहे हैं और पूरी तरह से state level पर भी एक नोडल अधिकारी बना दिये और गुड़गाओं में क्योंकि जएदा प्रोलम है गुड़गाओं में भी एक अलग से नोडल अधिकारी बठाने के लिए मैंने कहा दिया जो वहां की सारी विवस्ताओं को देखेगा नहीं नहीं वो तो हमने जो कहीं पर भी जो ऑउक्सिजन की सप्लाइग हो रही है सब जगापर मैंने साथ में अस्कोट लगाई है मैंने जो प्लांट हैं वहां पर भी पुलिस लगाई है आपकि किसी परकार का कोई सेब टेज ना हो सके किसी परकार का कोई काला पजारी ना हो सके हमने तो सुरक्सा की दृष्टी से लगाई है नहीं बिल्कुल कंट्रोल में है और पूरी तरह से मारा जो डिपार्टमेंट है स्वस्था विभाग है पूरी तरह से लगा हुआ हमारे पास परयाब्त मात्रा में वैक्सिन है हम लगवग 32 लाख लोगों को वैक्सिन लगा चुके है अब केंदर सरकार ने पहली तारिक से 18 साल से जैदा उमर के लोगों को वैक्सिन लगाने के लिए कहा है उसके लिए भी हमारी पूरी तैयारी है शुरू में हमें दिक्कत आई थी लोग वैक्सिन लगाने नहीं आते थे मैंने उसका भी तरीका निकाला मैंने लोगों की इनुवल्मेंट करी मैंने समाजिक संस्ताओं को राजनितिक संस्ताओं को धारमिक संस्ताओं को विपारिक संस्ताओं को कहा इनुवल किया कि यह आप लोग केंप लगाई हैं, उनोंने लोग इकठे करें, उनोंने लोग मोटिवेट करें और हमारी टीम पॉने जाकर वेक्सिनेशन लगाई, मैं समझता हूं कि सारे हिंदुस्तान में हर्यानम में वेक्सिनेशन बहुत अच्छे तरिक्षे होगाई नहीं कोच नहीं है हमारा पांच पॉइंट छे परसेंट जो वेस्टेज है वो बाकी रास्ट्रिया उससे बहुत कम है नहीं कर्फ्यू को ऐस अची नहीं कर दस वज़े से लेकर सुबह पांच वज़े था सकतार सुबहुत जहीं कर दोधं Organise